ये वीडियो आप लोग की फिसक्स की प्रिपरेशन के लिए रहने वाला इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग की तगडी प्रिपरेशन फिसक्स की हो जाएगी तो हैट्वोन जरूर यूज करें पार्टी के लिए मैं तो पार्टी के रही थी मैंसे के रही थी मुझे बंदे ने बुलाया बुलाया इंदे साथे बाच महाँ इंदे साथे तूँ तूमक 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 So Hello Everyone! Welcome to my channel Tutto कैसे आहोंस सभी लोग dispos को परिछान बड़ी होंगे घर वड़ी में है अप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आज के इस virmomले लैक toxa हमे treating movies क channels ओ औरBU्रेशन और आप लोगों से इन सब कराव आप लोग आप लिए conceptual series, previous year series, NCRT series भी launch करने वाला हूँ, तो channel को subscribe कर लेना, क्योंकि तगड़ा physics का content 12th के point of is, आप लोग को इस channel पर मिलने वाला है, so video को एंट तक के देखें, और अपनी घर बैटे तगड़ी preparation करें, बस याद रखना, जो भी मैं आप लोग को बढ़ा रहा हूँ, इन सब के तुरू, आप लोग का concept, बहुत तगड़ा बिल्ड हो जाएगा, धर बैटे, आप लोग आपने एंट से भी थोड़ी questions की practice कर लेना, previous year वाले जो आते हैं, latest, वो ले लो भाई, इससे आपका काम बन जाएगा, मालो अगर आपने ये वाला chapter पड़े, उसके बाद जाके आप लोग उन questions को एक दो बार prepare कर लेना, आपके अच्छे number आ जाएगे, क्योंकि question banks के अंदर तुम लोग को questions प्रेक्टिस के लिए पैकेज, जिसके अंदर सारे answers भी आप लोग को given है, तो link description में given है जाए Amazon के तुर इसको purchase कर लो, best deal में आप लोग को ये question paper मिल जाएगा, so चलिए start करते हैं मारे नए chapter को जिसका नाम है, moving charges and magnetism, ये रहने माला है class 12 physics के लिए, और याद रखना, जो भी गंडे, 4 गंडे, 5 गंडे का बनाता, तो शायद तुमको लगता है कि वो सही है, गलत बात यार, तुमको कोई भी चीज मा उपर उपर से नहीं पढ़ा रहा हूँ, सभी चीज़ों वो डीटेल में cover up कराऊँगा, ये मेरा पूरा पूरा आप लोग को promise है सब्सक्राइब करने से पहले, आप लोग मुझे फॉल अप जरूर कले मेरे YouTube चैनल पर और साथ ही साथ टेलिग्राम के चैनल पर जॉइन कर सकते हैं, फिसिक्स का टेलिग्राम का चैनल डेडिकेटली अलग है, आपको अब मेरा एप भी आ चुका है, आप एप के थूरू सभी चीज़ों को डाउनलोड कर पाऊगे, नोट से लेकर सब कुछ आप लोग को वहीं पे ही मिल जाएगा, और हमारे जितने भी courses है, वो सब वहीं पे मिल जाएगे, काफी सार लोग का एक डाउट आ रहा था कि भाईया, जितने भी live classes है, अगर हम बात में जॉइन करते हैं, तो उसके recorded classes मिल जाएगे, यहाँ जी, सब कुछ अब लेवल है, टेंशन बिलकुल ना लो, तो यह चल रहे हैं भी recent batches, app launch होने की खुशी में 25% off चल रहे हैं सभी courses में, तो आप लोग अवेल कर सकते हूं, जल्दी से जल्दी जाएगे, description में link given है, जाएगे और grab करिए इस deal को, क्या पढ़ने वाले दोस्तों तो यह सारे के सारे topic को cover up करने वाले, याद रखना ये boards 23, 24 के point of issue में बता रहा हूँ, ठीक है तो समझ में आया, अब भाईया क्या नहीं पढ़ना है, confusion बड़ा रहता है, school के teacher कुछ भलता पढ़ा रहे हैं, कई YouTube में कुछ और पढ़ाया जा रहा है, तो मैं आपको बताता हूँ, CBSC ने अपने rationalize portion में chapter 4 के बारे में क्या बात किया है, तो देखो ये ये चीज नहीं है, ये जो table बगेरा और आप लोग को जो यहाँ प exercise लिखा, इसका मतलब ये पुरानी NCR ठीक है, ये topic deleted है, new वाली अगर आप लोग purchase कर लोगे तो कोई दिक्कन दी है, बढ़ हाँ, याद रखना है एक चीज, velocity selector अगर आपको पढ़ाया जा रहा है, आप पढ़ चुके हो, मत पढ़ना, स्लेबस में नहीं है, cyclotron, toroid भी नहीं है, solenoid स्लेबस में है, ठीक है दोस्त, और magnetic dipole moment of revolving electron, ये वाला topic भी deleted है, ना तो ये 5th chapter में है, ना ही 4th chapter में, तो ये वाले topics को आप लोग को बिल्कुल नहीं पढ़ना है, और इस वीडियो में भी मैं आप लोग को नहीं पढ़ाने वाला हूँ, जैसे कि आप जानते हो, उस chapter का नाव है, moving charges and magnetism, काफी सारे लोग confused रहते हैं, moving charges and magnetism, magnetism में आर पहले 5th chapter पढ़ाना था, फिर ये पढ़ाना था, ऐसा नहीं है, अब जानते हों कि starting साब लोग charges के बारे में पढ़ रहे हो, पहले आपने देखे charge rest में था, फिर उसके behavior के बारे में जाने हो, फिर charge motion में आ गया, फिर आपने current के बारे में पढ़े, अब देखो, moving charge है, एक दोड़ता हुआ charge है, उसके वज़े से, किस type की magnetism show हो रही है, उस चीज़ को इस chapter के अंदर हम लोग cover up करते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter को, तो चलिए समझते हैं सबसे पहले topic जिसका नाम है magnetic field, चैप्टर का नाम जो आप सुन रहोगा magnetism, magnetism का मतलब यह basically कि यहाँ पे हम लोग magnet और magnet related जो properties हम सब के बारे में study करने वाले detail में, याद रखिएगा यहाँ पे जो भी charges रहेंगी यह motion में ही रहने वाले, clear दर्स्तो, electrostatic में charges मतलब rest में दे, फिर उसके बाद से फिर motion में आ चुक है, यहाँ पे भी concept आप लोग को motion वाला ही दिखने वाला है, तो magnetic field होती क्या है, जैसे आप लोग ने electric field के बारे में electrostatic में जाने थे, ऐसी type की field जो positive से निकल रही है, negative में जाके terminate हो रही है, magnetic field है क्याइसे type की field होती है, जो magnet के around में बनती है, north से निकलती है और south में जाके terminate हो जाती है, और फिर south से north के तरफ जाती है, inside मे कैसे, inside में south से north और outside में north से south magnetic field चलती है इसके बारे में आप लोग को याद रखना है same to same अगर मैं एक electro magnet के concept में भी देखो तो same इसी तरीके से आप लोग को magnetic field जाते हुए दिखती है हर magnet के around चाहे वो artificial magnet हो या फिर एक natural magnet हो अपने around में imaginary field produce करते हैं जो की influence कर सकते किसी भी ऐसे material को जो magnetize होने की property रखने मतलब क्या अगर कोई magnet के around मैंने कोई समझ लो metal के तुकड़े उकड़े रखने वो उसको अपने तरफ attract कर लेगा ना क्यों करेगा due to its magnetic property होने के वज़े से because उसके around में magnetic field बन रही है अगर मैं मानलू क्या रही है एक magnet है और मैंने इतने दूर में रख दिया है बहुत दूर पे रख दिया मानलो मैंने एक iron की piece को तो क्या वो उसको attract कर पागा नहीं क्योंकि magnetic field वहां तक नहीं जा रही तो magnetic field है कैसी type की field होती है जो actual में material को influence करती है वन टेसला तो यह चीज़ याद रख लेना क्लियर दोस्तों अगली चीज़ बाती करी जाए तो आपने से काफिसार लोग काऊंगे भया तीक है मानले magnetic field होती है लेकिन पता कैसे चला कि magnetic field होती है इसका concept कैसे समझ में है देख वाई तो यहां पर एक auster का experiment conduct किया गया था जिस experiment में यह कहा गया कि अगर हम लोग किसी भी एक point charge को ले लिए है मानले point charge को ले लिए है और हम यह कह रहे है कि वह अभी rest पे है तो हम जानते कि उसके अंदर electric field तो लगेगी लेकिन magnetic field कभी नहीं लगेगी जब charge rest पे हो करा गया कि battery को off किया गया battery को जैसी off करा गया तो कोई current नहीं दोड़ रहे मतलब कोई charges यहां पर move नहीं कर रहे मतलब सारे charges rest पे है current दोड़ते है तो charges V velocity के साथ move करते है और जब charges V velocity के साथ move कर रहे थे तो इसके around में perpendicularly magnetic field produce कर रहे थे तो जो compass था वो actual में deflect हो गया समझ में आया तो यह concept था ओस्टेट का experiment का मेरे ख्याल से तुम लोग को यहां तक के चीजें आप लोग को clear हो चुकी होगी तो यहां से यह चीज प्रूफ हुई कि moving charge ही magnetism produce करता है ना कि एक charge और rest पे हो लेकिन एक rest में अगर जो charge होगा वो electric field produce करेगा magnetism नहीं करेगा लेकिन moving charges magnetism के साथ साथ electrostatic property भी शो करता है समझ में आया है इस वज़े से इस chapter गनाम है moving charges and magnetism तो मेरे ख्याल से तुम लोग को यहां तक की चीज़े clear हो चुकी अब आप में से काफी सार लोग कहेंगे कि भया ठीक है मान लेते हैं कि आप कह रहे हो कि magnetic field के बारे में आपने बता दी है सब कर दी है अब इसका direction कैसे पत करें तो magnetic field को पता करने के लिए किस direction पर magnetic field दोड रही है तो दो तरीके से आप कर सकते है या तो आप लोग screw rule से कर सकते हो मैं तो आप लोग से request करूंगा भी last moment बचा हुआ है right hand thumb rule को अच्छे से समझ लो काम बन जाएगा मान लो की current इस तरफ दोड रहा है तो जिस तरफ current क direction है मान लो आपने अपना thumb को रख लिए clear दोस हाँ है ना और जहां पे आप fingers को curl कर रहे हो वो perpendicular direction है ऐसे देखो तो यह magnetic field produce हो रही तो देखो अगर आपका finger उपर है तो magnetic field आप लोग की इस तरीके से produce हो रही है हाँ जहां पे आपका move हो रहा देखो ने इसी तरीके से बना रही ना इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि मेरे thumb को नीचे लिए मतलब current का direction नीचे कर फिंगर किस तरफ हो रही इस तरफ मतलब ऐसी आप लोग की magnetic field बन रही है इसका opposite भी हो सकता है मान लो current ऐसा दोड़ रहा तो आप चेक करो current ऐसा दोड़ रहा मतलब magnetic field ऐसी है या current opposite म मतलब इस form है देखो इस form हो मतलब magnetic field नीचे के तरफ है तो यह wise versa हो सकता है इस चीज को आप लोग को याद रखना है मेरे क्याव से आप लोग को यहां तक के चीजे clear हो चुकी होगी हाँ यह ना वाई लोग चली बाई तो अब आपने कहें कि ठीक अभी है magnetic field के बरही के समझते हैं तो सबसे पहला होता है Biosavet Law, Biosavet Law के बारे में आप थोड़ अच्छे से समझना, Biosavet Law ना है मालनो मैं एक लंबा सवायर लेकर गया Biosavat बही के पास के पास बहुत लंबा सा जो तुम्हारा वायर है उसके छोटे से पोर्शन मतलब उसकी elemental distance के बारे में मैं आप लोग को बता सकता हूं कि उसके P point पर कितनी magnetic field बन रही है तो मान लो कि एक लंबा सा वायर है बायस राइट नहीं ये का है कि हम पूरे वायर के लिए magnetic field नहीं बता पाएंगे हम सिर्फ elemental portion के लिए उसके P distance पर कितनी magnetic field प्रेडिस हो रही है वो हम बता सकते हैं clear दोस्तों तो मान लो इस वायर में current इस तरफ दोड़ रहा है clear दोस्त और इस वायर में ये elemental portion dl है clear क्लियर दोस्त ये P point है जहां पर आपको magnetic field पता करनी है तो मान लो इस वायर से लेकर यहां तक की जो distances का नाम आ रहे और मान लो कि यहां को एक angle बन रहा हो कोई भी बन रहा हो तो डिपेंड करता है तो angle theta बन रहा हो clear दोस्तों तो याद रखिएगा आपको total magnetic field नहीं elemental portion की magnetic field पता चलती है छोट असे portion की magnetic field db clear है ना की total magnetic field b clear हुआ सब लोग को यह चीज़ याद रखना तो बाइस अब लोग यह कहता है कि जो elemental magnetic field बन रही है वो एक्चल में directly proportional है जो current उस पर दोड रहा है वायर पर उसके directly proportional है साइन थीटा के directly proportional है elemental portion के और साथ ही साथ inversely proportional है यह जो distance दिख रही है इस से clear जितनी जादा distance होगी उतना कम magnetic field यहां से produce हो रहा होगा इस छोटे से portion के अंदर clear दोस्तों तो इन सब को अगर मैं जोड दूँ तो क्या यह इस तरीके से दिखेगा हां जी दिखेगा बही है ज कैसे यहाद है आप लोगो कुलॉंस लौ में one upon four by epsilon not आता था epsilon not permittivity होता था यहाँ पे mu not आया जिसको permeability कहते है मतलब क्या यह कैसे टाइप के property शो करती है जो एक्चल में magnetic field को influence करती वहाँ पे charges को influence कर रही थी यहाद है आप लोगो कि permittivity जादा थी तो velocity कम थी permittivity जादा force of interaction कम था याद आ रहा है वही वाला concept बस उसी का replica है तो एक किसम से समझ सकते हो कि बायो सवेडलो एक किसम से जैसे electrostatum में Coulomb's law था वैसे ही magnetism ही है बायो सवेडलो Coulomb's law जैसा है clear दोस्तो तो यह इसका scalar form है जहाँ पे आपको total magnetic field नहीं db दिख रही है db मतलब elemental portion की magnetic field अ तो आपका जो formula बन गया वो बन गया mu naught upon 4 pi idl cross r upon r की power 3 that is the vector form of magnetic field मेरे ख्याल से तुम लोग को यहाँ तक के चीज़े clear हो चुकी हाँ जी चले बाई आगे बढ़ते मेरे ख्याल से यहाँ तक के clear है अब देखो बायस वेडलो की दो applications आपको पढ़नी है जो exam में आ सकती है प इस तरीके से circular loop में आपने उसको mode दिये हाँ है ना और उसमें current दोड़ा रहे है तो current इस तरफ दोड़ रहे है इस form में हाँ है तो आप थोल्ड़ा दिमाग लगा current अंदर के तरफ जा रहा है इस form देखो आप समझे ना क्या ऐसे दोड़ रहे है नहीं current आप हाथ बाहर के तरफ उंगली को आप बाहर के तरफ रखोगे तो पता चल पाएगा आपको कि current इस form में दोड़ रहा है clear दोस्तों तो अगर current इस form में दोड़ रहा है तो इस वज़े से यहां पर magnetic field अंदर के तरफ शोग हो रही है आपको पता करना है कितनी magnetic field प्रेडिस हो रही है तो बाय हो सकता है अगर आप चाहो तो इधर ले ले ते current का direction इसा शो करना पड़ता clear दोस्तों तो आप लोग ने क्या करे एक चोटा सा portion लिए dl उसके लिए पहले magnetic field पता कर लो integrate कर दो total length के लिए तो total magnetic field हो जाईए समझ में आए कि नहीं तो हम लोग basically क्या करने वाले है देखो भाई हम लोग लगाने वाले तो हमने बाइस अवेट लो लगा है मूल अपॉन फॉर पाई आई डियल साइन थीटा अपॉन आर्गल स्क्वेर यहाँ पर एक चीज याद रखना डियल और आर जो यह डिपेंड करते हैं थीटा का angle क्या होगा तो देखो भाई अच्छे से observe करना डियल यह है आर यह है त तो जैसे आप integrate करोगे जो डीबी है वो total magnetic field B में convert हो जाएगा है और साथ में आप इस तरह में integrate कर रहे हो किसके derivative के लिए DL के लिए मतलब length के लिए तो भाई एक बाद बताओ circle की total length क्या होती circle की total length तो वो ही जो उसकी total बाहर बाहर का area है बाहर बाहर की area को क्या कहते किसम सा circumference कहते है तो मैं यह कह सकता हूं कि बाहर-बाहर circumference कित्ती होती है 2πr तो इसलिए मैंने इसकी radius r थी तो इसलिए मैंने इसको 0 से 2πr में integrate कर दिया जो constant है वो बाहर चला जाएगा derivative अंदर रह रहे होगे देखो सब कुछ बाहर derivative अंदर 0 से लेकर 2πr मेरे ख्याल से यहां तक एक लियरे DL का integration कित्ता होगा L हो जाएगा 0 से 2πr हाया अब एक बार upper limit रखेंगे minus lower limit तो upper limit रखेंगे तो कित्ता होगा 2πr equation same to same काटा PT हो जाएगी यहां से 2πr कट जाएगा पाई से पाई से पाई कट जाएगा यह 2 सा हो जाएगा और एक आर कट जाएगा तो magnetic field आप लोग की निकल के आएगी mu not i upon 2r यह काफी जदा important है मान लो कि यह loop n number of turn से गुजर रहा है तो basically n number of turn के लिए n sent to मार लो तो आपके magnetic field इतनी आ जाएगी मेरे ख्याल से clear है easy सा derivation है चलिए आगे बढ़ते अगले derivation के तरफ तो next derivation में हम लोग क्या कर रहे है देखो पहले वाले derivation में क्या कर रहे है लूप के center point पर बता कर रहे है अब मान लो यह मेरा हाथ जो है loop है समलो यह circular loop है सामने से देखो में तो circle दिख रहा है आपको side से देखो में तो ऐ पर पता करना है magnetic field कितनी आगी तो आप बोलो कि यहाँ पर magnetic field कैसे पता कर रहे है तो बड़ा confusion है तो इस वाज़े से हम क्या कर रहे है ऊपर के elemental portion ले लेंगे नीचे का एक elemental portion ले लिए तो current का direction ले और नीचे का elemental portion ले तो current का direction ले देखो ध्यान से observe करना अगर आप लोग समझें इस circular loop का चोटा सा cross section ले लिए deal और current ऐसा ऐसा दोड़ रहा है तो current का direction क्या होगा यहाँ पर मैं अगर देखू तो ऐसा होगा आपको सामने से देखो किता साइट से देखो किता ऐसा ना तो यह मैं थोड़ा सा tilt करके देख रहा हूं इसलिए ऐसा देख रहा है clear दोस सेम तुसेम आपको यही दिख रहा है लेकिन coil रखी हुई है ऐसी जो आपकी circular coil थी वह ऐसी रखी और आपको इस पी पॉइंट पर बद अगर ना तो magnetic field तो इस form में आपके दिख रही है तो आर की जो value होगी distance जो होगी पी पॉइंट के लिए वो current के perpendicular होगी ना इस तरीके स अगर आप देखो यह पीछे जा रहा है और यह आपको ऐसा लग रहा होगा यही यही तो है यही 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 नहीं यह 3D में समझने की कोशिश करो एक्च्वल में इस तरफ है और यह इस तरफ देखो यह इधर ऐसे 90 डिगरी में और आर डिस्टेंस ऐसी आ रहे तो अगर observe करें तो 90 डिगरी में नहीं इस चीज़ तो हम क्या कर रहे है बेसिकली इस elemental portion की actual में यहाँ पर कितनी magnetic field पर producery वो देख रहे और यह वाले portion की यहाँ पर कितनी magnetic field पर producery वो देख रहे है दो magnetic field का आपको पता चल गया है एक इधर एक इधर मतलब इधर भी db इधर भी db मुझे एक बात बता हो net resultant कितर निकलेगा बीचो बीच निकलेगा db sin theta हाँ यह ना तो मुझे बात बता न यहाँ पे आप लोग को angle theta दिख रहा है यहाँ पे angle theta दिख रहा है इसी वज़े मतलब यहाँ पे क्या मनना चाहिए था db sin theta same to same इसकी अगर मैं बात करें तो यहाँ पे क्या मनेगा db cos theta और same to same angle के opposite में तो यहाँ क्या मनेगा db sin theta हाई ना तो मुझे कहीं न कहीं यह समझ में आया कि total magnetic field मेरी db sin theta तरफ ही निकलने वाली है और अगर मैं इसको integrate कर दूँ 2 pi r से तो मेरा काम बन जाएगा तो चली भाई हमें क्या करना है बाइस of right law लगाना है देखो भाई नाम करन पहले थोड़ा सा और construction दिखा देता हूं यह वाले distance का नाम r है यह capital r radius दिया गया है यहाँ से यहाँ तक के distance को a दिया गया है तो चली यह काम करते है magnetic field निकालने कैसे निकालोंगे बाइस of right law की थ्रू निकालने माले हो आप लोग बेसिकली क्या करोगे बाइस of right law का formula लगा होगे sin theta की value कित्ती है यह देखो भाई इनके बीच में 90 degree इनके बीच में 90 degree तो यहाँ sin 90 हो गया sin 90 maximum magnetic field प्र यूश कर दिया आपके पास magnetic field पता चल गई पता चल अगर मैं यह वाला triangle observe करता हूँ तो इसमें देखना होगा आप लोग को यह है r distance जो कि आप लोग का hypotanious और यह है perpendicular तो perpendicular कितना r upon small r तो यह होता है sin theta perpendicular upon hypotanious तो perpendicular hypotanious clear दो तो perpendicular r hypotanious r sin theta की जगा पे capital r upon small r रख सकता हूँ देखो भाई यही किया मैंने और यहाँ पे sin theta की जगा पे रख दिया इसको इसको इसके साथ into गिया तो यह 3 times हो गया बाकी सब कुछ same to same ideal का ही integration बाकी सब बाहर देखो भाई ideal का ही integration बाकी सब बाहर dl के साथ integration क्या होगा L हो जाएगा 0 से 2 pi r के यहाँ पे integration upper limit minus lower limit तो आप लोग उने upper limit minus lower limit रखे देख लो भाई upper limit minus lower limit तो 2 pi r हो गया आपका अब अच्छे सो observe करना पाई से pi कट जाएगा 2 से यह कर जाएगा यहाँ पे तो equation आपकी यह बच गई मतला mu naught i square upon 2 r की power 3 आ गया clear दोस्ट अगर आप चाहो तो यहाँ पे r की value put कर सकते हो कैसे कर सकते हो अगर आप अच्छे से observe करो तो आपके पास यह triangle था यह आपका hypodaneous हो गया perpendicular base Pythagore इसकी equation लगा है तो r square small r square which is equal to capital r square plus a square both side under root लगा हूँ तो r की value यह आगए इसकी value अगर मैंने basically यहाँ put कर दिया तो मेरी equation यह निकल के आ जाएगी clear दोस्तों under root है तो under root को मैं क्या half लिख सकता हूँ power में बिल्कुल तो मैंने क्या क्या power में half लिखा into 3 कर दिया ध्यान देना यहाँ पहले ही 3 था और यह under root है under root को half लिखा जा सकता है तो power में half add हो जाएगा इस वज़े से यह equation आपकी निकल के आगी do not I capital R की power square upon 2 capital R का square plus A का square की बाहर पावर 3 by 2 clear दोस्तों यह आप लोग की magnetic field due to the axis of circular ring के लिए निकल कर आ जाएगा मेरे क्याल से clear है तो चली देखते है next law जिसका नाम है Ampere's law तो Ampere's law भी ना एक किसम से ऐसे टाइप का मतलब law है जो actual में magnetic field को ही पता करने के काम आता है जैसे बायो सवेट लौ था वहां पर हम लोग magnetic field elemental portion की निकाल पा रहे थे Ampere's law में आप लोग total magnetic field निकाल सकते हैं directly clear दोस्तों एक चीज़ याद रखना जैसे वह Coulomb's law जैसे था बायो सवेट लौ सेम तुसेम को लौ के बाद गॉसलो आया तो सेम तुसेम यहां पर आया Ampere's law तो Ampere's law गॉसलो एक जैसे दिखेगा Ampere's law में Ampere's loop बनाया जाता वहां पर Gaussian surface बनाया जाता था Gaussian surface वहां पर 3D surface रहता था यहां पर Ampere's loop 2D surface होता था वहां पर एपसा 1 upon epsilon not times charges includes within the surface होता था यह वाला होता है Mu not times current enclosed within the closed loop होता है समझ में आया चली भाई आगे बात करते हैं तो चली बात करते हैं Ampere's law करता क्या है Ampere's law basically Magnetic field निकालने के काम आता है यह law होता है integral of B dot dl which is equal to Mu not i inside dot है इसलिए cos theta आएगा बाद में याद रखेगा यह होता क्या है The circulation of the magnetic field in a closed curve is equal to epsilon not times Mu not times the total current enclosed within the closed surface याद रखेगा आप लोगको Ampere's law के तुरू अगर किसी भी question को solve करना है या फिर numerical या अगर आप लोग आगे जाके कोई भी topic को solve करते है तो आप लोगको सबसे पहले Ampere Loop बनाना आ चाहिए याद रखेगा Ampere's law का Importance ही है यह कि भाई loop के अंदर जो भी current है उसको consider किया जाएगा इसलिए तो लिखा है within the closed surface तो यहाँ पे current inside भी लिखा है तो जो भी loop के अंदर में जो current है उसको लिया जाता है Ampere's law में मतलब यह वाले यह वाले law को sorry current को नहीं लेंगे याद रखेगा तो यह आप लोगको DLNK या फिर magnetic field ही vanish हो तो चली आईए जानते हैं कि आखिर कैसे आप लोग तो चली देखते हैं इसके एक मात replication जो exam में आ सकती होपसो तो यह है magnetic field due to the infinitismally straight current carrying wire मतलब एक बहुत लंबा वाय है infinity से infinity तक जा रहा है मालो इसमें current आई दोड़ रहा है तो current उपर दोड़ रहा ह तो देखनों आई magnetic field आपका ऐसा बन रहा है इस तरब में देखिएंगे तो magnetic field अंदर जाते हो दिख रहे है इस तरब में देखिएंगे तो magnetic field बाहर आते हो दिख रहे है clear यह dot और cross का मतलब यह होता है मालो आपने कभी न कभी जंतागी में teer का मान तो देख्योंगे तीर जब तीर छोड़ोगे तो पीछे वाला हिस्सा दिखेगा ना क्रॉस टाइप का मतलब अंदर जा रहा है मतलब आप देखो तरह से लगे कि उधर जा रहा है क्लियर अंदर और जब तीर आपको कोई मारेगा तो तीर का सामने वाला नुकीला पॉइंट दिखेगा तो माल लो आपके तरफ आ रहा है लेम जोगता लेकिन समझ जाता है क्लियर है वाई तो यहां से आपको मैंगनेटिक फील अंदर जाते वह दिख रही है यहां से मैंगनेटिक फील बाहर आते वह दिख रही है क्लियर दोस्तों बेसिकली आपको पता करना है कि कितनी magnetic field यहां पर produce हो रही basically करना क्या है भाई सीधी simple बात यह amperes law के दुरू सूल करना है तो close integral of b dot dl mu naught i inside हो जाएगा dot product अनाएंगे तो cos theta आजाएगा और mu naught i inside हो जाएगा अब धियान देना है आप पर dl और magnetic field मतलग dl length और magnetic field दोनों का एक ही direction तो मुझे बताईए theta की value क्या होई 0 degree खितम गानी खितम नहीं खतम है तो यहाँ 0 degree हो जाएगा तो भाई जैसे आप observe कर रहे cos 0 1 हो जाएगा magnetic field आपकी यह बन जाएगा यहाँ पर observe करना है यह derivative कौन dl तो यह बाहर आएगा कौन b की value तो dl अब dl का integration क्या होगा यार एक circular loop के लिए L हो जाएगा और total length क्या होती ही भाई circle की 2 pi r होती ही तो मैं एक काम कर सकता हूँ integral और dl को मैं directly 2 pi r लेख सकता हूँ तो अगर मैं इसको directly replace करता हूँ यहाँ पर अगर मैं इसको directly replace करता हूँ 2 pi r से तो कोई hertz तो नहीं है बिल्कुल नहीं होना चीए और यह equation ऐसी हो जाएगी 2 pi r को आपको नीचे ले लेना है तो total magnetic field mu dot i inside upon 2 pi r हो जाएगा clear दोस्तों चलो तो अगले topic के तरह बढ़ते हैं जिसका नाम है solenoid तो solenoid का एक काफी important topic है solenoid का हम लोग कह सकते हैं कि एक artificial magnet होता है जिसे हम लोग electro magnet कहते हैं क्योंकि यह electric current के वज़े से magnetic field produce करता है अपने around में और साथ ही साथ behave करता है as like a bar magnet clear दोस्तों यहां तके तो basically यह magnetic field को produce करने के लिए काम आता है यह याद रखिएगा यह इतना जादा इसकी length होती है कि भाई इसका radius उसके सामने पिद्दूसा दिखे मतलब क्या मैं कह सकता हूँ कि solenoid के actual में length जादा होती उसके radius के comparison में इसी के साथ साथ इसको बनाया कैसे जाता है सबसे पहले आप लोग को एक insulated कोई भी non conducting material लेना है उसके ओपर आपको wire को ऐसे wound कर देना धेर ज़रबार clear जैसे आपको दिख रहा है और current दोड़ा देना तो जब आप current दोड़ाओगे तो current यहाँ दोड़ेगा ऐसे दोड़ेगा मतलब current इस form में मतलब ऐसे देखो right hand thumb rule को तेड़ा करो curl करो इस तरफ current ऐसा है तो magnetic field इस तरफ हो सकता है camera का direction ऐसा हो तो आप check कर लेए clear भाई तो आप लोग observe कर रहे हो कि current नीचे कर दोड़े इस form में आप लोग current इस form में आ रहा है current इस form में आ रहा है ऐसे form में magnetic field किस तरफ निकल रही है magnetic field इस तरफ आपको जाते होग मुझे एक बात बता न अगर मैं polarity change कर दो battery opposite कर दो magnetic field किस तरफ जाएगी इस तरफ जाएगी या फिर सेम जुसे तरफ जा रही ते उस तरफ जाएगी comment box मुझे बताए clear दोस तो याद रखना helical spring की तौर पर बनाना ज़रूरी रहता तभी solenoid बनाएगा n number of turns बहुत matter करते है जितने n number of turns रहेंगे उतना ज़्याद आप लोग के लिए beneficial रहेगा आगे देखेंगे clear दोस्तो यहाँ तगे clear है कुछ conditions होती है wire यहाँ पे insulated type का होना अची है solenoid को अगर आप लोग freely suspend करते हो bar magnet की तरह तो bar magnet भी north south में अपने आप aligned हो जाता था तो आप observe करोगे कि solenoid भी अपने आप aligned हो जाएगा clear दोस्तो और यही एक किसम से property बतायागा कि यह भी bar magnet जैसे ही है note में काफी important चीज़ याद रखना है वही चीज़ कि अगर polarity change करोगे आप battery की तो current का direction एकदम opposite हो जाएगा clear दोस्तो जैसे आप लोग को यह दिख रहा है क्या solenoid wire गया पीछे से सामने से आया फिर लूप आया ऐसे दिख रहा आपको हाँ है ना इस तरीके से मैंने क्या करा इस solenoid को एक knife लिया knife से cut कर दिया horizontally ठीक है ना ऐसे longitudinally समर लो जब मैं इसको longitudinally cut करूँगा तो क्या मुझे यह इस form में दिखेगा सज बताना क्या मुझे यह ऐसा दिखेगा जैसे दिख रहा है आपको comment box में बताओ मुझे सभी लो क्या मुझे यह ऐसा दिखेगा हूप सो तुमको दिख रहा हो कि नहीं दिख रहा हो तो एक काम करता हो उनको आगे आगे sorry तो देखो भाई जैसे आप इसको cut करोगे मालो आपने इसको knife से cut करे तो इसके अंदर का ही portion दिखेगा कुछ इस तरीके से आप observe कर रहे होगे उपर से wire इस तरह आ रहा है मैं कह सकता हूँ current आ रहा है और नीचे से current जा रहा है ऐसे ही हो रहा है न हाँ है न तो देखो कुछ इस तरीके से दिख रहा है उपर से wire देखो ये गया wire सामने से current आया फिर wire अंदर चला गया था पिर पीछे से आया फिर current आया फिर पीछे चला गया तो मुझे एक बात बताओ उपर वाले face में मुझे लग रहा है कि current outward face में नीचे वाले में दिख रहा है कि current inward face में एगरी कर रहे हो कि नी और इस वज़े से magnetic field मेरी इस तरफ जा रही है क्यों जा रही है कि magnetic field ऐसे form में है इस तरफ हाँ है ये diagram काफी important है याद रखना confuse नहीं होना ये सिर्फ solenoid को काट कर हम देख रहे है और कुछ नहीं है otherwise solenoid ऐसा ही दिख रहा होगा आप लोग को अच्छे से observe करोगे तो समझ में आ जाएगा समझ में है दोस्तो हाँ या ना चली भाई तो अब कुशन आप लोग से आ सकता है कि solenoid के अंदर कितने magnetic field produced होती है तो भाई डागराम देखना ये डागराम दिख रहा है magnetic field बाहर के तरफ दर के तरफ रह अंदर के तरफ बई मैं क्या बोल्रहा हूं हम के हमें क्या करना है हमें ना magnetic field पता करना है तो कैसे कर सकते है लोग मलब दो तरीके से हम लोग कर सकते हैं या तो byosovite के तू या तो amperes हम लोग amperes के थूरू करते हो आपर तो हमें टोटल magnetic field directly मिल जागी लेकिन दिक्कत यह कि हमें पहले वहाँ पर amperes loop बनाना पड़ता है तो देखो भाई यहां पर हम लोग एक rectangular amperes loop बना दिए a, b, b, c, c, d, d है clear दोस्तों हाँ यह ना तो हमें basically क्या करना होगा जो integral of b dot dl है न b dot dl integral तो उसके लिए पहले हमें निकालना पड़ेगा कैसे तो भी समझाता हूँ रुकर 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 तो हमें क्या करें यहां से यहां तक के x दे दिए यहां से यहां तक के h दे दिए x का नाम ले नहीं गलत कर दिए भाई दिल तोड़ दिए चली भाई तो amperes को loop की बात करते है close integral of b dot dl which is equal to mu inside sorry mu not i inside clear है हम सबसे पहले इसको निकाल लेते हैं क्यों क्योंकि क्या की दिया हमारे पास अलग अलग है키 का क्यों है कि दियल नहीं एक यह लैं्क है 203 के लिए तो चलीं काम करते सबसे पहले टोटल मैंग्नेटिक फिड के लिए integral of b dot dl निकाल ले तो दिकले लेते हैं ऐटो ईनिकलेशन के लिए b2 c integration के लिए c to d integration के लिए और एक निकलेगी d to a integration के लिए हाँ या ना इसके लिए a to b b to c c to c to d और d to a हाँ या ना एक बात बताना सभी लोग मुझे यहाँ पर क्या निकल पाएगी magnetic field बिल्कुल निकलेगी भाया और जो dl है वो magnetic field के parallel है 0 degree form कर रहा है हाँ यहाँ पर यह वाली length 90 degree यहाँ पर यह 0 degree यह 90 degree clear दोस्त तो देख लो भाई तो dot product हड़ा है तो cos 0 cos 90 cos 0 cos 90 कोई दिक्कत confusion अगर आप अच्छे सो अबसर करो तो कौन से ऐसा portion है जो एक्च्वल में magnetic field के अंदर influence है यही वाला है बस बाकि अगर आप अच्छे सो अबसर करो यह वाला portion तो loop के बाहर है यह वाला portion तो actual में solenoid के बाहर है magnetic field तो वहाँ इंफ्लूएंसी नहीं होरी तो वहाँ पे में क्या होगा directly बताओ directly वह magnetic field 0 हो जाएगी ना भाई खतम कहानी ऐसा क्यों हो है यह वाला जो portion था C to D वाला यह बाहर होने के वज़े से directly 0 हो जाएगा बाकि जो cos 90 है cos 90 वाला तो 0 हो जाएगे बचा कितना portion से वह वाला जो A to B था add the end सिर्फ इसी की निकल पाईगी clear दोस्त है यहां तक के तो B की value को बाहर ले लो तो आपका इतना हो जाएगा DL कितना था भाई total length कितनी थी यहां से यहां तक के H थी तो इसकी value को H ले लिए दिख रहा है B H हो गया मतलब मुझे पता चल गया इसकी value है B H क्या यह total current है solenoid के लिए solenoid के अंदर तो N number of turns है तो काम करते है N number of current इसमें दोड़ रहा होगा और N की value क्या होती है तो याद रखना जो capital N है उसकी भी एक value होती है याद रखिए कि capital N होता है number of turns small n होता है number of turns per unit length कितना है और length कितनी थी भाई length थी आप लोग की H तो N by H तो यहां से N की value क्या निकल जाएगी वो निकल जाएगी small n ह तो आपको करना क्या है basically आप लोग को न देखो current की value कितनी आये थी capital N I number of turns into I number of turns की value कितनी थी small n ह into I तो देखो current की value कितनी हो गई I inside small n ह clear दोस्तों तो देखो current की value निकल गई magnetic field की value निकल गई दोनों की value पुट कर देगे आगे बढ़ेंगे तो देखो BH mu naught small n small h clear दोस्त H से H कर जाएगा magnetic field हो जाएगी mu naught small n I clear दोस्तों जाहता कि देख काफी जादा important है आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है कि कितनी magnetic field solenoid के तुरू निकलती है mu naught small n I I hope यहां तक है clear है चली बाई आगे बढ़े तो चली आगले topic के बारे में बढ़ते हैं जिसका नाम है magnetic force तो magnetic force क्या होता है जो magnetic field के वज़े से किसी specific charge को या किसी specific wire के तरफ कोई एक ऐसे type का force लग रहा जो actual में magnetic field के वज़े से influence है उसे कहता है magnetic force clear दोस्तों यहां तक के तो मैं कह सकता हूं कि मान लो कि एक wire है दिख रहा है आपको specifically एक wire है जिसमें current दोड रहा है और मान लो एक charge velocity के साथ दोड रहा है आप सभी लोग जानते हो कि current दोड रहा है wire में तो magnetic field बन रही होगी तो wire की magnetic field actual में charge को influence कर सकती है और charge को अपने तरफ घीच सकती है समझ में आया और वो जो force लग रहा होगा उस charge पे वो लग रहा होगा magnetic force clear दोस्तों और वो force होता है qvb sin theta और अगर आप चाहो तो उसको vector form में कुछ ऐसे लिख सकते हो एक और चीज याद रखना magnetic force में जो वद्दन होता है वो 0 लगता है इसको आप लोग basic form में याद रख लो इससे जाद आप लोग को परशान नहीं होना है तो चरी बात करते है next topic की जिसका नाम है Lawrence force तो Lawrence force नहीं किसम से combination of electric and magnetic force होता है clear दोस्त मतलब क्या Lawrence force is the combination of electric and magnetic force on the point chart due to the electromagnetic field साथ ही साथ आप देख रहे होगे यहाँ पे electric field भी इंफ्लूएंस हो रही पॉजटिव से negative के तरफ मतलब electric field भी लग रही है और magnetic field भी लग रही है दोनों टाइप की field लग रही है मतलब electromagnetic field प्रेडिउस हो रही है इस system के अंदर मैंने क्या करा इस system के अंदर जिसका नाव electromagnetic field है वहाँ पे अगर एक charge को place कर दूँ तो charge को इस तरफ तो electrostatic force लगेगा positive से negative के तरफ आपको basically करना क्या है left hand flaming's rule लगाना इसमें आप observe करोगे यह होता है force यह होता है तो force कहां लग रहा होगा उपर के तरफ तो देख लबाई magnetic field अंदर के तरफ charge इस तरफ तो magnetic force कहां लग रहा होगा उपर के तरफ इस वज़े से आप observe कर रहें कि electrostatic force नीचे magnetic force उपर के तरफ तो basically मैं यह समझाना चाह रहा था कि अगर electromagnetic field में किसी point charge को अगर आप रख दोगे तो electromagnetic field होने के वज़े से वहाँ पर दो टाइप के force simultaneously लगेंगे वो रहेंगे electric field का force और magnetic field का force तो charge में दो तरीके के force साथ में लग रहे है और इसी combination of force को कहते है Lawrence force जहां पर electric field का force और magnetic field का force दोनों साथ में लगते है electric field का force किता लग रहा हुआ क्यों ही magnetic field का force qv cross b हाँ है न और इसमें से दोनों में से q common निकाल लो तो net force आप लोग का यह निकल जाए तो याद रखिए का इस combination के उपर cyclotron, velocity selector, cathedra, tube यह सब वर्क करते हैं जिसका नाम है force on current carrying conductor in a uniform magnetic field मतलब क्या कि अगर मैं uniform magnetic field के अंदर किसी भी एक conductor rod को अगर रख देता हूँ तो basically उसके उपर force लगने लग जाता है कैसे तो आई जानते हैं मैंने एक arrangement किया यहाँ पर दिख रहा आपको मैंने एक wire के साज arrangement बनाया है जो की battery से directly connected था clear दोस्तों हाँ यहाँ इसके साथ साथ मैंने बीचों बीच में एक horseshoe shape का magnet रख दिया जिसका north यह है south यह magnetic field नीचे के तरफ इस तरीके से लग रही है दिख रहा है सबको हाँ यहाँ और यहाँ पर conductor wire के उपर ऐसे place कर दिया clear है यहाँ दख के और मैं क्या करने वाला हूँ कि जैसी मैं battery on करूँगा तो observe करूँगा कि जो conductor वो अपने magnetic field नीचे के तरफ है basically मुझे करना क्या है जैसी मैं battery को on करूँगा तो current दोड़ेगा current इधर भी जाएगा और एक बात तो यह है कि current इधर भी जाएगा agree करते हो और अगर current इधर जाएगा ध्यान देना अगर current इधर दोड़ेगा और यहाँ पर magnetic field भी है तो थोड़ा दिमाग लगाना फिर से आप लोग को निकालना हूँगा क्या फ्लेमिंग्स का आप लोग यूज़ कर सकते हो या आप लोग को एक बार palm rule के दुरू समझाता हूँ यहाँ दोड़ाओगे आप लोग इस conductor के अंदर तो conductor में current इधर दोड़ेगा magnetic field अंदर दोड़ेगी तो जो force है वो इस तरफ लगने लग जाएगा इस force को कहेंगे magnetic force मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं polarity change कर दूँ मतलब current इधर से दोड़ने लग जाएगा तो current इधर दोड़ने लग जाएगा magnetic field नीचे मतलब क्या magnetic field तो अंदर या लेकिन current नीचे palm का direction इस तरफ तो मैं कह सकता हूँ कि उस time पर force इस तरफ लगेगा clear दोस्ट तो main motor यार यह धा कि current carrying conductor को जब आप लोग magnetic field में रख देते हो तो actual में उसमें एक magnetic force लगने लग जाता है यह अपने आप rotate करेगा clear दोस्टो जैसी आप battery बंद करोगे तो रुख जाएगा यह conductor clear है भाई लोग समझ में आए अब एक बाल बताना आप लोग कहोगे कि कितने force से भागेगा जितना ज़ादा current दोड़ाओगे उतने तेजी तेजी मनदब उतने ज़ादा तेजी से travel करेगा clear दोस्ट इसके अलावा जो magnetic force है यह किस पर depend करता है कि भाई जो wire और magnetic field एक दूसरे के perpendicular होगा तो भाई जादा से जादा magnetic force produce हो सकता है और जो force का direction इधर हो रहा है यह इधर हो रहा है यह किस पर depend करेगा एक तो magnetic field के direction पे और एक current के direction पे समझ में है भाई लोग चल अब बात कर लेते कि आखिर को कितना force लग रहा है इस current carrying wire के उपर तो आईए जानते तो कितना लग रहा होगा qvb sin theta लग रहा होगा हमें basically यह करना है t से into t से divide कर देना है कैसी आप इसको करोगे तो आप observe करोगे 1t इसके नीचे लेना है मतलब q by t और 1t इस v के साल देना है तो q by t कितना हो जाएगा i हो जाएगा current और v into t मतलब v मतलब आप लग का speed t मतलब time और यह होता कि अधिक कित्रा distance d की value और d की value क्या है यहाँ यह ना देखलो नो भाई l है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसको replace करके हो जाएगा यह हो जाएगा आप लोग का l यह हो जाएगा i तो equation जो बनेगी वो क्या बनेगी f which is equal to i small l b sin theta यह मैं कह सकता हूँ i bracket के अंदर l cross b clear दोस्तो तो चली भाई बढ़ते हैं अगले derivation के तरफ जिसका नाम है force between two parallel current carrying conductor मतलब क्या दो current carrying conductor दो ऐसे wire है जिसमें same current दोड रहा है या दो ऐसे wire जिसमें opposite form में current दोड रहा है मानलो इसका current इदर इसका नीचे तो इनके बीच में कैसे force लगता है यह आप लोग को बताना है तो short track एक समझा देता हूं कि दो wire में same direction में अगर current दोड रहा है तो दोनों wire एक दूसरे से attract होते हैं और जब current opposite form में दोड रहा है तो एक दूसरे से repel होते है clear दोस्तों यह चीज आप लोग को याद रखनी है हम लोग देखने वाले force between parallel infinite current carrying conductor जिसमें हम लोग देखो भाई आप में से काफी सार लोग कहेंगे कि भाया anti parallel वाला करना है कि नी तो आप अच्छे सो observe करो तो यहां पर directly लिखा हुआ है force between two parallel current carrying conductor इस वज़े से मैं आप लोग को एक ही वाला derivation करवाने वाला हूं इसके opposite वाला भी same ही होता है लेकिन आप लोग को जादा परशान नहीं हो ना exam में आएगा नहीं most possible clear है भाई तो जैसे आप देख पा रहे हो कि कि दो आप लुएहर है जिसमें सेम टरफ current दौड रहे है इसमें हो Fachण यूटा i1 ध है इसमें जो current दौडा यूटा 2 है दोनाँ वायर के बीछ की distance है वो कित्ति है Griffin93 ही है क्लियर din कहता हूँ कि second वाले wire पर जो force लग रहा है वो है F2 क्योंकि second वाले wire का force है लेकिन F21 लिखा है ऐसा इसलिए लिखा है क्योंकि जो force लग रहा है second वाले wire पर यह first वाले के वज़े से लग रहा है first वाला wire नहीं present हो था तो second में current लगता ही नहीं वायर की length मैंने मान लिया L length है और दोनों की बीच के distance है D clear दोस्तों समझने की कोशिश करना ध्यान से पहला वाला जो wire पहला वाला जो wire दूसरे वाले wire के तरफ attract हो रहा है वो इसलिए हो रहा है क्योंकि पहले वाले wire पर दूसरे वाले wire की magnetic field लग रही है इसलिए वो उसके तरफ attract हो रहा है क्योंकि हमने कहते हैं जब एक current carrying wire के करीब रहा तो वो अपने तरफ attract हो जाता है पे कितना फो ओम ये पहले के वजह से clear दोस्त तो पहली चीजी संते में समझ में आ रहा है सेकेंड वाले wire पर फोर्स लग रहा है मतलब this second वाले वायर पर फोर्स लग रहा हो गारा तो किसके वाज़े से लग रहा हो मां हैन्दे की magnetic field के वज़े से करेंसे जा रहा है तो बेसिकलिए आप force का formula जानते हो ibl sin theta, यहीं पे खेल है भाई यहाँ पे आप force कहलोगे f21, लेकिन current कौन सा लोगे पहली चीज तो यह, हम किसके लिए निकाल रहे है दूसरे वाले wire पे कितना force लग रहा, तो उसमें कितना current डोड रहा है i2, लेकिन यहाँ पे जो magnetic field है, वो कौन सी रखोगे, second वाले wire की नहीं, किसकी magnetic field के वज़े से second वाला wire influence हुआ second वाली की magnetic field है, first की first की magnetic field, इसलिए यहाँ पे b1 रखा गया है, l sin theta बाकि सब कुस से, sin theta की value कितनी 90 degree, तो equation कितनी बनेंगी, f21 की value हो जाएगी, i2, b1, l clear दोस्तों, यहाँ पे observe कर रहे हो, b1 है, हाँ यहाँ यहाँ b1 मतलब magnetic field, एक current carrying wire की magnetic field कितनी होती थी, अभी थोड़ी दिर पहले निकाले न, mu naught i upon 2 pi r, हाँ यहाँ न, तो इसमे b1 magnetic field किसके वज़े से बनी, पहले वाले wire की वज़े से, इस वज़े से यहाँ पे current 1 लेगी हम लोग, यहाँ b1, b1 इस तरी किसे लिए जाएगी, और r मतलब r की जगा पे यहाँ पे दोनों की बीच की distance d ली जाएगी, तो इस equation को basically यहाँ put कर देना है, जैसे आप put करोगे तो l को आपको नीचे लेकर आजाना है, और equation आपकी ऐसी बन जाएगी, that is the force per unit length, or the second wire with respect to the first, clear है, इसकी opposite का निकाल के देखते हैं, हम लोग अब क्या करने वाले हैं, कि पहले वाले wire पे जो force लग रहा हो, किसके वज़े से लग रहा होगा, second वाले wire की magnetic field के वज़े से, इसलिए I1 B2 L sin theta लिखा हुआ है, और sin theta की value 90 degree हो जाएगी, और F21 की value हो जाएगी I1 B2 L, clear दोस्तों, यहाँ पे B2 की value आप लोग रखोगे क्या, same वैसे, यहाँ B2 के form में ले लोग, इसको I2 ले लोगे, इस equation को यहाँ पुट करोगे, और आप observe करोगी कि L को नीचे ले कर आँगे, तो force per unit length की value हो जाएगी, mu not I1 I2 upon 2 pi D, और यह क्या है force per unit length of the first wire with respect to the second, आप observe करना यह वाला force और यह वाला force, दोनों force बराबर आए, clear दोस्तों, इसके बाद अगर मैं बात करों, अगले topic की काफी important है, वो है define 1 ampere in the term of force, force के term में define करने को बोल रहा है, मतलब force per unit length के formula के point हो भी, तो दो wire ले लो, दोनों wire पर मान लो, example के दोर पर की same direction पर current दोर रहा है, और यह जो current दोर रहा है, 1 ampere का current है, दोनों wire पर, इन दोनों की बीच की जो distance थी, वो 1 meter apart एक दूसरे हैं, तो formula क्या मनेगा है, F by L, mu not i1 i2 upon 2 pi d, तो यहां पर इन दोनों की value 1, 1 ले ले लेना है, इसकी value 1 ले लेना है, तो जो value cut pit कर निकल कर आएगी, वो आएगी 2 into 10 raises bar minus 7 newton per meter, clear दोस्तों, तो 1 ampere को अब ऐसा define कर लेना, कि if a current which is flows through each of the two parallel uniform current carrying wire, which carries 1 ampere each, which are placed apart at 1 meter from each other, and which are attracted or repel to each other, with the force of 2 into 10 raises bar minus 7 newton per meter of their length, clear दोस्तों, ऐसे आपको define करने के लिए एक number में आ सकता है, तो यह derivation छोटा सा solve कर कर आप बता देना, और यह diagram बना लेना, और अपने point of view से आप एक definition बना लेना, खतम कहानी कि जब दोनों wire पे same amount का current आई, 1 ampere का दोड़ेगा, दोनों wire एक दूसरे से d distance पे आपार्ट रहेंगे, तो जो force per unit length की value निकल के आएगी, वो आएगी 2 into 10 raises bar minus 7 newton per meter की, यह उसकी definition है, समझ मैं? तो जलिवाई अगले topic की बारे में बात कर लेते हैं, दो important topic है, electric dipole moment की तरह, यहाँ पे magnetic dipole moment दिखेगा, electric dipole moment क्या था? Q into 2L था, तो यहाँ पे क्या है? Q वहाँ पे charges था, तो यहाँ पे magnetic poles होते हैं, poles की strength, basic में में pole strength समझ लो, कि north की pole strength क्या है, यह magnetic moment जिसको capital M से denote करता है, और यह होता है, product of current and the area of loop, मान लो, यह current दोड़ना है इस तरफ, और इस तरफ में आप लो का magnetic field बन रही, तो यह उसका area of loop है, clear दोस्तों, याद रखेगा, काफी जादा important है, यह formula काफी जादा काम आएगा, अब मुझे एक बात बताओ, N number of turns के लिए लेंगे, तो क्या हो जाएगा, N I A हो जाएगा, हाँ है ना, तो magnetic moment था at least याद रखना है, चली भाई, इसी तरीके से, यहाँ पी यह समझाए गया है, कि current carrying wire, या current carrying loop, behave करता है, बाहर magnet की तरह, तो देखो, यह current carrying loop है, जिसमें current इस form में दोड़ रहा है, हाँ या ना, तो current ऐसे दोड़ रहा है के नहीं, current ऐसे दोड़ ठीक है, तो magnetic field नीचे के तरह, इस तरीके से, clear दोस्तों, इसी किसास है, जिस तरफ से magnetic field भाहर निकल रही है, जिसके तरफ से अंदर आ रही हो south, मतब समझ लो, यह current carrying coin, और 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 बाई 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 यह current carrying coin है, clear दोस्तों, नीचे तरफ में north बन रहा है, उपर में south, क्योंकि इस तरफ magnetic field आ रही है, नीचे से जा रही है, same concept आपको बाई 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 चेक करो, यहां north और नौर से magnetic field निकल रही है, south अंदर आ रही है, फिर south से north जा रही है, देखो south से north अंदर के तरफ, बाई के तरफ नौर से south, इस वज़े से कहा जाता है, current carrying loop behave like a bar magnet, clear दोस्तों, इसके बाद अगला topic आता है, जिसका नाम है, torque on a current carrying loop in a uniform magnetic field, basic सा concept है, परशान नहीं होना, आराम से समझ मैं है, हम क्या कर रहे हैं, हम लोगोंने एक magnetic field लिए, दिख रहा है आपको, इस तरफ magnetic field जाती है, हाँ यहाँ इस magnetic field के अंदर, एक rectangular loop को मैंने place कर दिया, जैसी मैंने rectangular loop को place किया, तो उसमें मैंने current दोड़ा दिया, clear है, मैं यह check करना चाह रहा हूँ, यह current carrying coil को, जब मैं magnetic field में रखता हूँ, तो क्या होता उसके साथ, तो हमने इस derivation से यह समझे, कि जैसी आप लोग current carrying coil को, magnetic field में रख देते हो, तो यह जो coil है, इस पे force लगने लग जाते हैं, जब दोनों तरफ से force लगेंगे, तो यह rotate होँगा, जब यह rotate होगा, तो torque generate होगा, तो actual मैं यह कह सकता हूँ, कि जब भी मैं uniform magnetic field के अंदर, current carrying coil को place करता हूँ, तो यह torque generate करता है, समझ में आया है सबको, तो मैंने क्या करा है, इस coil का यह वाली land को A नाम दिया, यह वाली land को B नाम दिया, coil का नाम दिया P, Q, R, S, current यहां गया, यहां गया, यहां गया, ऐसा आ गया, clear भाई, दो forces लग रहे हैं इसके कोने पे, यह जो side view है, यह इतना काम का नहीं है, हमें इसका front view, sorry, top view देखना, मतलब इसी coil के ओउपर से देखेंगे, उपर से देखेंगे, तो मुझे एक बात बताना, सिर्व यह वाला face दिखेंगा, हाना, और magnets दिखेंगे, तो देखो, magnet दिख रहा है, उपर वाला face देख रहा, उपर वाले face की length क्या थी, B थी, हाना, हाना, अब देखो, इस तरफ एक force लग रहा है, इस तरफ एक force लग रहा है, clear दोस्तो, अभी तो force लग रहे है, मान लिए force लग रहे हैं, एडियन तो हमें torque निकालना है, clear दोस्तो, तो मान लो, यहाँ पर angle theta बन गया, और यहाँ पर 90 degree बन रहा, तो यह कितना होगा, 90 minus theta, मुझे एक बात बताना, यह angle theta बन रहा है, यह आप लोग का perpendicular, और यह आप लोग का hypotenuous, तो मुझे बताओ, sin theta की मुदद से निकाल सकते हैं, यह वाली length बिल्कुल निकाल सकते हैं, sin theta which is equal to हो जाएगा, P by H, तो मतलब, OR upon B, clear दोस्तो, तो मैं कह सकता हूँ, OR की value हो गई, B sin theta, तो यह वाली length आगई, B sin theta, मेरे ख्याल से, तुम लोग को यहाँ थके समझ में आ चुका है, इसके अलावा गरे मैं बात करूँ, torque कितना generate हो रहा है, current carrying loop के अंदर, तो वो हो रहा है, torque force into perpendicular distance, मतलब क्या, tau which is equal to, F into dr, dr की value क्या है भाई, अब भी निकाले, B sin theta, तो जैसी में इसको यहाँ पुट करा दूँगा, तो torque की value हो जाएगी, F small b sin theta, clear दोस्तों, अब यहाँ पे एक कुछ चीज observe करना, आप लोग अच्छे से, यह force कितना है, IBL sin theta, अरे अब भी तो निकालेता है न, जो force लग रहा होगा, वो IBL sin theta, इसकी value को भी यहाँ पे रख दो, लेकिन रखने से पहले एक चीज़ याद रखता है, यहाँ पे जो coil की length है, वो है A, समझ में आया दोस्तों, और यहाँ पे angle कितना produce हो रहा है, maximum हो रहा है, sin 90 होगा, तो भाई 90 value ले लो, खतम कहानी, तो जैसे आप observe कर पा रहे होगे, आपने यह F की value को भी यहाँ पे रखे, तो देखो कितना हुआ, I, B, L की जगह पे आया था, A, sin theta, और यहाँ पे आया होगा, B, sin theta, तो देख लो, B, sin theta, बच्चा हुआ और कोई extra तो नहीं आया, नहीं आया, आप observe कर रहे होगे, A into B, क्या है भाई, A into B, क्या है, sorry, A into B, length into breath, मतलब क्या, area, तो इसको replace करके A लेख सकता, तो इसको replace करके A लेख दिया, तो equation हो गई, tau which is equal to I, B, A, sin theta, और अगर मैं इसको N number of turns के लिए ले लूँ, तो N, I, B, A, sin theta हो जाएगा, clear दोस्त, और यहाँ पर अगर आप अच्छे से observe कर रहे हो, तो N, I, A, क्या था, N, I, A था, magnetic moment, clear भाई लोग, तो यह हो जाएगा, N, I, A, magnetic moment, clear भाई लोग, तो tau की value कित्व हो जाएगी, यहाँ से, हाँ बहुँचे से observe, इसको replace करके M आगया, इसको replace करके कुछ नहीं आए, क्योंकि B तो भाई रहेगा, तो MB sin theta, समझ में आप तो tau की value निकल गई, कितना torque generator हो पतना चलगे आपको, इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, अगले topic, जो हमारा आखरी topic रहना आप बहुत लंबा लेक्च्छर हो गया, तो आप अगर यहां तक के बने हुए हो, तो मुझे comment box में बताना की, हे मोगेंबो, clear दोस्त, ऐसा मुठी बना कर, मुझा वैसी वाली नहीं, मुठी बना के आप लोगे मोगेंबो लिखते हैं, को maximum deflection में show कर देता है, इसके principle की बात की जाए, तो इसका principle क्या है, जो अभी derivation समझे ना, ये, torque हो ना, current carrying loop in a uniform magnetic field, ये ही इसका principle, इसी पर बर्क करता है, construction की अगर मैं बात करूँ, तो basically यहां पे, देखो, एक current carrying coil की जरूवत है, हाई है ना, क्योंकि torque अभी हो generate होगा, इसी में current दोड़ाना है, इस coil को लटकाने के लिए हमने क्या करें, इसके डब्बे में, अब कोई तो एक डब्बा होगा ना, तो इसके डब्बे में, हमने coil को ऐसा लटका दी, बीचो बीच से, यह wounded है, और यह जो coil है, इसी से connect है needle, clear है, क्योंकि अगर यह rotate होगी, तो needle भी इदर उदर deflect होगी, और यह scale पे आपको reading शो करेगी, side में आप लोग को magnet लगा दी, because magnetic field में तो चाहिए न, magnetic field में आप लो current carrying coil को रखोगे, तो वो torque generate करता है, moment करेगा, moment करेगा, तो deflection शो होगा, अब एक चीज़ समझो, zero पे था, deflect हुआ, और वापस भी तो zero पर जा, नहीं जा रहा है, क्योंकि ऐसा कोई medium ही नहीं, उसको वापस ले जा सकी, इस वज़े से, यहाँ पे एक spring यूज़ कर रहे है, spring इसलिए यूज़ कर रहे है, कि जब यह deflection शो करेगा, तो वापस से twisting force के तुरू आपस आ सकी, समझ मैं है, तो twisting torque generate करने के लिए, spring यहाँ पे यूज़ किया जाता है, उपर से देखे, तो मैंना अब भी कहा, यह cylindrical portion में, इस वज़े से, ऐसा cylindrical type का है, इस वज़े से यहाँ पे radial magnetic field बनाना पड़ता है, और यह coil रही, और यहाँ आप लोग का spring रहा, और यहाँ पे आप लोग का soft iron core लगा हुआ है, clear है भाई लोग, अब कितना torque generate हो रहा हुआ, अरे जो अभी derivation में solve करें न, यह इतना torque generate होता है, और maximum हो रहा है, क्योंकि radial magnetic field produce हो रही यहाँ पे, तो sine 90 हो जाएगा, तो maximum torque हो जाएगा, और यहाँ आई एबी, clear दोस्तों है यहाँ तक कि, इसके लावा आप से कोई पूछ सकता है, कि भे ठीक है, मान लिए कि जो deflection होआ, वो torque पता चल लिया, coil को deflect होने के बाद, वापस आने का जो twisting torque ता, उसकी value कितती होगी, तो twisting torque होता है, तो twisting torque एक्चल में directly proportional होता है, deflection of the scale के, जितना जादा scale, जितना जादा needle deflect होगी, उतना जादा torque यहाँ पे, आप लोग को twisting torque produce होगा, तो जैसी proportionality constant एट आओ, c आजाएगा, इसको कहते है, torsional constant, clear दोस, तो tau की value यह होगई, tau की value यह होगई, तो 2 tau की value होगई, एक यह है और एक यह है, दोनों को हम compare कर देंगे, तो कितना होजाएगा, niab which is equal to c5, और i की value ले ले लो, तो आपकी i की value, कितना current दोड़ रहा, तो इतना current दोड़ रहा, इसमें से भी, galvanometer constant, एक constant होता है, जो कहता है क्या, जो constant होता है, c upon nba, यह constant है, तो यह term को आप लोग g से replace कर सकते हो, तो i which is equal to कितना हो जाएगा, g5 हो जाएगा, और g कहें कि समसे constant है, अरे भाई, अगर अब भी मैंने देखा न, directly proportional दफ आई के, proportionality हटाया, तो constant आया, अब इसका उपर opposite भी लिख सकता है, proportionality वापस ले लिया, तो directly proportional होगी, तो proportionality वापस लिया, तो directly proportional, तो यहां से यह समझ में आया, कि जितना ज्यादा current दोड़ेगा, galvanometer के अंदर, उतना ज्यादा deflection on the scale शो होगा, यह चीज आपको यह समझ माता है, इसके अलावा अगला होता है sensitivity, कितना sensitive है galvanometer, तो दो टाइप से आप उसकी sensitivity को समझ सकते हैं, एक है current sensitivity, दूसरा है voltage sensitivity, तो current sensitivity होती है, ratio of channel to the current, and voltage sensitivity होता है deflection to the voltage, इसके बाद अगले दो topic निकल के आते, बहुत छोटे से, छोटे पिद्दू-पिद्दू से topic है, दो number के आ सकते, कि आर आप galvanometer को voltmeter में convert करके देखाओ, अगर आपको इसको इसमें convert करना है, तो याद रखना पड़ेगा हमेशा आपको, कि अगर आपको galvanometer को voltmeter में convert करना है, तो resistance की value आप लोग को increase करनी पड़ेगा, अब यह resistance की value कैसे increase कर सकते है, resistance की value तब increase कर सकते है, जब आप लोग galvanometer के बाजू में, एक resistor को इस तरह से connect कर दो, आया न, at the end तो क्या होगा, current धीरे धीरे यहां से जो pass हो रहा था, वो low होने लग जाएगा, जिस वज़े से potential drop यहां पर रुख जाएगा, और इस वज़े से high resistance यहां पर offer होने लग जाएगा, तो basically, अगर आप लोग को galvanometer से voltmeter बनाना है, तो आपको हमेशा से एक चीज़ याद रखने पड़ेगे, कि galvanometer के साथ आप लोग को एक resistor को series में connect कर देना है, जिस वज़े से सुख के अंदर high resistance offered हो जाएगा, और वो convert हो जाएगा किसके अंदर voltmeter के अंदर, और यह कितना resistance की value आती, वो आती V by IG minus G, एक चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी, कि galvanometer के साथ आप लोग एक resistance को parallel में connect कर दोगे, उसी को कहा जाता है shunt resistance, तो इस वज़े से होगा क्या किया जो resistance है, वो कम हो जाएगा, current maximum दोड़ने लग जाएगा, और उसके थुरू आप लोग को exact value या exact trading शो होने लग जाएगी, तो वो ही मैंने आप लोग को कहा low resistance को यह shunt कहा जाता है, इसको आपको parallel में connect करना रहता है galvanometer के, समझ में है दोस्त, और उसकी जो shunt resistance की value आती है, S की value हुआ आती है, IG upon I-G और bracket के बाहर capital G, तो I क्या है total current in the circuit, G है resistance in the galvanometer, S है resistance of the shunt, जो की low resistance का है, और IG जो है current through the galvanometer है, So I hope आप लोग को chapter अच्छे से समझ में आ गया हुँआ, सारी चीज़ा आप लोगी clear हो गई होगी, बस आप लोग से request है, घर बेटे यार, questions की practice जरूर करे लेना, बिना questions की practice करे, कोई भी आपको अच्छे marks नहीं दिला सकता है, Please chapter wise आप लोग ले लो यार, एक question bank जिसके तुरू आपके अच्छी preparation हो जाएगी, मैंने जो आपको recommend की अगर आप चाहो तो वो भी ले सकते हो, इसके अलावा आप लोग चाहो की अगर, भया में ढाई मैंने के अंदर पुरा slave us complete करना है, या फिर देखो, अगर आप याप याप यापी वीडियो बात में देख रहे हो, अग्जाम मुमेंट के batches भी होंगे, last मुमेंट के batches भी होंगे, crash course, revision courses, सब कुछ होंगे, तो आपको मेरे platform पे मिल जाएगे, platform को आप access कर सकते हैं, मेरे website और साथी साथ, play store में मेरे application भी launch होंगे, दोनों की through, live classes और सारी recording classes, सारी चीज़े आप लोग कुछ study material बगिरा, सब कुछ दोनों में मिल जाएगा, और अभी offer चाड़ रहे 25% off, because अभी recently app मेरी launch होई है, तो जल्दी जल्दी जाए, download करें, उन courses को access करें, और live classes मेरे साथ घर बैटे पड़े, अगर आप serious way में पढ़ना चाहते हैं, और literally boards में तगड़े वाक से score करना चाहते हैं, तो सभी चीज़े आप लोग में यहापे detail रहेगी, और detail में मैं आप लोग को cover up करवा हूँगा, तो चलिए end करते हैं, अच्छी इस वीडियो को मिलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए good bye,